चोर का उपहार। कश्मीर में एक कुलीन पंडित था। वह जमींदार के परिवार का था। उसके यहाँ काफ़ी संपत्ति थी, मगर उसके पुरखों ने पानी की तरह पैसे बहाकर काफ़ी संपत्ति खर्च कर दी। इस वजह से वह पंडित निर्धन हो गया। लेकिन यह बात छिपाकर पंडित प्रकट रूप में अपने पुराने ठाट का बड़ी युक्ति के साथ प्रदर्शन करता था। उस पंडित के एक अत्यंत सुंदर लड़की थी। उसके साथ विवाह करने के लिए बड़े ही उत्साह से अनेक युवक आगे आए, मगर पंडित उस वक्त अपनी पुत्री का विवाह करने की स्थिति में न था। यह बात भी कोई जानता न था। सब लोग यही सोचा करते थे कि पंडित के उस विशाल भवन के भूगृह में पर्याप्त निधि पड़ी हुई है। इसी भ्रम के कारण सुंदर नामक एक व्यक्ति के साथ पंडित की शत्रुता भी हो गई। वे दोनों पहले अच्छे मित्र थे। एक बार सुंदर ने बड़ी रकम कर्ज मांगी। पंडित ने बड़ी ही युक्ति के साथ अपनी दरिद्रता प्रकट की, मगर सुंदर ने इस बात पर विश्वास नहीं किया, बल्कि उसने अपने लिए यह अपमान की बात समझी। पंडित से बदला लेने के उद्देश्य से सुंदर ने एक डाकू से मैत्री की और पंडित की सारी संपत्ति हड़प लेने की सलाह दी। डाकू ने खुशी से मान लिया। यह बात पंडित बिल्कुल जानता न था। एक दिन रात को पंडित लेटकर सो रहा था, तब उसकी पत्नी ने आकर पूछा, लड़की तो विवाह के योग्य हो गई है, अनेक अच्छे संबंध आ रहे हैं, कोई योग्य संबंध देख विवाह क्यों नहीं करते? बेचारी पंडित की पत्नी भी यह न जानती थी कि उसकी सारी संपत्ति कपूर की भांति गल गई है। तुम्हारा कहना बिल्कुल ठीक है, पर असली बात यह है कि मेरे पास धन नहीं है। मैं इधर थोड़े समय से अपनी पुरानी प्रतिष्ठा के पीछे अपनी शक्ति से बढ़कर खर्च करता आ रहा हूँ। इस वक्त हमारी हालत ऐसी है कि गृहस्थी चलाने के लिए भी पैसे नहीं है। मेरे सिर पर यही चिंता सवार है कि हमारे खाने पीने के लिए भी पैसे कहाँ से लाऊं। ऐसी हालत में मैं कन्या का विवाह कैसे कर सकता हूँ? पंडित ने पत्नी से कहा, ओह, हमारी कैसी बुरी हालत हो गई है। इतने दिन प्रतिष्ठा का जीवन बिताकर आखिर हम कंगाल हो गए हैं। हमारा यह कैसा दुर्भाग्य है। पंडित की पत्नी शोक में डूब गई। पंडित का दुख भी उमड़ पड़ा। पति पत्नी का सारा वार्तालाप डाकू ने सुना। वह पंडित का घर लूटने के लिए उसी रात को पंडित के घर में घुस पड़ा था। उसे सुंदर पर इस बात के लिए बड़ा क्रोध आया कि उसको झूठी बातें बताकर सुंदर ने चोरी करने के लिए उकसाया है। वह पंडित तथा उसकी पत्नी के सो जाने तक ताक में बैठा रहा, तब चुपके से वहां से खिसक गया। दूसरे दिन सुंदर ने डाकू की बड़ी देर तक प्रतीक्षा की। वह वापस तो न लौटा, मगर सुंदर को पता चला कि उसी के घर को किसी ने लूट लिया है। उसके घर में एक भी गहना बचा न था। दूसरे दिन सवेरे पंडिताइन ने निद्रा से जागते ही अपने सिरहाने गहनों की एक पोटली पड़ी देखी। उसने खोलकर देखा, उसमें सोने के गहने और चांदी के सिक्के भरे थे। साथ ही उसमें कागज का एक टुकड़ा था जिस पर लिखा हुआ था, आपकी कन्या के विवाह के लिए डाकू द्वारा समर्पित एक छोटा सा उपहार।